देव भूमी उत्राखन को देवों की भूमी माना जाता है देव भूमी अपनी सुन्दर्ता और हर्याली के लिए तो जानी जाती ही है लेकिन देव भूमी देवी देवताओं के मंदिरों के लिए भी काफी मशूर है आज हम आपको उत्राखन के एक ऐसे मंदिर के बारे में बताएंगे जहां भगवान शिव का मंदिर तो है लेकिन वहाँ पूजा करना मना है भगवान शिव का ये मंदिर उत्राखन की राजधानी दहरादून से 76 किलोमेटर दूर बलतिर के एक हतिया देवाल में स्थित है इस मंदिर को अभिशप्त शिवाले भी कहा जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखे क्यूं देवों के देव महादेव के इस मंदिर को लेकर यहाँ पूजा करने की मना ही है दरशल ऐसी मानेता है कि ये मंदिर एक रात में बन कर तयार हुआ है और जिस कारिगर ने इसे बनाया था उसका सिर्फ एक ही हाथ था यानि कारिगर ने अपने एक हाथ से ही एक रात में भगवान शिव का ये मंदिर तयार किया था इसी कारण इस मंदिर की जगा को एक हतिया देवाल कहा जाता है भगवान शिव के इस मंदिर में श्रधालू काफी दूर दूर से उनके दर्शन करने आते हैं लेकिन कोई भी श्रद्धालू यहां मंदिर में रखे शिवलिंग की पूजा नहीं करता ऐसा इसलिए है क्योंकि इस मंदिर को लेकर ये भी कहा जाता है कि जो भी श्रद्धालू इस मंदिर में पूजा करेगा उसकी पूजा उस व्यक्ति के लिए फलदाई नहीं होगी क्या है इस मंदिर से जुड़ी माननेता चली हम आपको बताते हैं कहा जाता है कि मंदिर को बनाने वाले कारीगर ने एक रात में इस मंदिर को तयार किया था पर जब पुजारियों ने शिवलिंग को देखा तो उसका जलाधारी उल्टी दिशा में बना हुआ था जिसे सही करने के लिए काफी प्रियत्न हुए लेकिन अर्गा सही नहीं हुआ तभी पुजारियों ने ये कहा कि इस शिवलिंग की जो भी पुजा करेगा उसे पुजा का फल नहीं मिलेगा और हो तो ये भी सकता है कि पुजा करने वाले व्यक्ति की ज़्यादा शती हो झाल झाल